ये हैं वोईस टीवी न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं वोईस टीवी यूपी खबर सक्सतेज नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कोमल गुपता वोईस टीवी यूपी पर आपका स्थ है से रोजबाद में अवैद रूप से डीजल चोरी की शिकायत पर SDM टूनला ने की छापे मार कारवाही जियां बता दे SDM टूनला डॉक्टर बुश्रा बानो ने थाना टूनला चेतर के गाउं महम्मदाबाद में पकड़ा अवैद डीजल चोरी का कारुबार टूनला पुलिस की नाग के नीचे चल रहा था अवैद तेल चोरी का कारुबार SDM टूनला की सकते कारवाही से मचा हरकम महम्मदाबाद से अवैद रूप से हिंदुस्तान पेट्रोलियम के टेंकर से डीजल चोरी करके 1400 लीटर डीजल बरामत किया एक लिवक भी रासत में लिया गया SDM टूनला ने थाना टूनला पुलिस को मौके पर सूचना देकर बुलाया और काफी समय से फल फूल रहा था ये डीजल चोरी का देखे रिपोर्ट इनका मामला यह जाए यह गाड़ी आत्म कर दो लाख रहे हैं यहां पे इससे बेंडिंग वाले को बनाने कटवाद के रहा दिया तो इस तरह से 15,000 लीटर में जाता है और इनका यह होता है कि यह बेंडिंग करवा पर वादें कर दो प्रटगी इदर हो यानों प्रटगी पकड़ा है टेंकर क्या किना जाए आज मुझे इंपक्ट कल सूचना मिली थी मुझे तो कल मैं ट्रेडिंग पर बाहर थी तो आज सूचना मिली कि एक ट्रक आ गया है और उससे तेल निकाला जा रहा है तो हमें उन्हें लोकेशन बताई और जैसे हम यह पहुंचे तो यहां पे चार लड़के उपर थे और दो लड़के बाहर थे एक दम से वुझे हमें देखके बाग में लगे और एक लड़के को हमने पकड़े लिया उतन इसे लोगों को सब्सें करते हैँ वारे में जानकारी आइज नहीं हो पा आई यह तोटल से च्छे को इसमें एक ड़के बाहर ते हैं उसमें सब एक लड़के बाहर हैं चारे लोग इसमें सिक्षा जगत में अग्रडी महात्मा गांधी सेवा एवं सिक्षर संस्थान द्वारा संचालित महात्मा गांधी टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज पता धोलपुरा रोड निकट MGM धोलपुरा स्कूल फिरोजबाद DLA में प्रवेश हेतो शिग्रही संपर्क करें प्रमुक विशेषताएं गुडात्मक प्रसिक्षर प्रदान करना विध्याले से प्रसिक्षत अधिक्तम प्रसिक्षों ने सी टेट एवं यूपी टेट पास किया अनुभवी प्रसिक्षकों द्वारा प्रसिक्षर प्रदान करना कम्प्यूटर लैप एवं लाइब्रेरी की सुविधा कमजोर प्रसिक्षूओं पर विशेश ध्यान अतरिक्त कक्षाओं का संचालन कारेवाख प्राचार्या श्रीमती जैच्री रीना रानी कारे आले अधिक्षक मयंग शतुरवेदी सायोग के लिए संपर्थ करें 8630714228 ओफिस नमबर 8273873537 तो मैं यह बताना चाहूँगी कि अभी हमारे यहाँ पे एड्मिशन प्रिक्रिया चल रही है जो कि आयोग के द्वारा यह चल रही है यहाँ पे 30 अगस्त तक लास्ट टेट है रेजिस्टेशन कराने की सकते हैं और उसके बाद ही हमारे भी तैलेम प्रवेश ले सकते हैं